ओम शांति। आज का आपका तिहत्तरवें दिन का वरदान और आज के वरदान में परमपिता परमात्मा हमें याद दिलाते हैं कि सेवा करने के तरीके होते हैं। या तो आप स्नेह से करें और या आप शक्ति से करें, और नहीं तो आप स्नेह और शक्ति दोनों के मिश्रण के द्वारा करें, जो कि बहुत पावरफुल होता है। किसी को आप प्यार से कोई चीज़ समझाओ तो कभी-कभी वो समझते हैं, कभी-कभी नहीं समझते हैं। लेकिन कभी शक्ति के रूप में समझाओ, शक्ति मतलब डांट नहीं, फटकार नहीं, लेकिन जो है सो है, जो सत्य है वही सत्य है। किसी के भले के लिए उसको अगर आप समझाओ तो फिर जाकर उस आत्मा को महसूस होता है, उस व्यक्ति को महसूस होता है। लेकिन केवल स्नेह नहीं, उसमें स्नेह समाया हो, उनका कल्याण समाया हो, तब आप किसी चीज़ को शक्ति के रूप में बोलें तो उसको महसूस होती बातें। तो आइए बाबा आज कहते क्या हैं, देखें उसको हम विस्तार में। बाबा कहते हैं स्नेह और शक्ति रूप के बैलेंस द्वारा दोनों को मिला करके सेवा करने वाले सफलता मूर्त भवा। ये आप अपने दुनिया के तौर तरीके में भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं आप, चाहे एक माता पिता अपने बच्चे के साथ में, चाहे एक पति अपनी वाइफ, चाहे वाइफ अपने पति के साथ में, कोई भी रिलेशनशिप हो उसमें आप इस चीज़ को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जैसे एक आंख में बाप का स्नेह, परमात्मा को हम एक आंख से याद करते हैं, परमात्मा को अपने मन की आंखों से याद करते हैं, और दूसरी आंख में बाप द्वारा मिला हुआ कर्तव्य सेवा। तो इन दो आंखों से हमें दुनिया को देख करके जहाँ जो प्रॉब्लम है, जो दिख रही है चीज़ें, उसको देख करके हमें उनकी सेवा करना, उसको सुधारना है। सदा स्मृति में रहता है। ऐसे स्नेही मूर्त के साथ साथ, स्नेही मूर्त के साथ साथ अभी शक्ति रूप भी बनो कि सहन करना तो एक बात होगी, असत्य को हाँ जी हाँ जी करना तो एक बात हो गई कि आप स्नेह में, स्नेह में रह करके किसी को आप ऑफेंड नहीं करना चाहते हो, किसी को बुरा महसूस नहीं कराना चाहते हो आप, लेकिन परमात्मा कहते हैं उससे उनका भला नहीं, उनका नुकसान और वो पाप आपके ऊपर चढ़ जाता है। तो आप उसको स्नेह और शक्ति दोनों को मिला करके इस्तेमाल करें। स्नेह के साथ साथ शब्दों में ऐसा जौहर हो जो किसी का भी हृदय विदरण कर दे। कहते हैं ना, तीर लगा दिल में लगना तीर, बुद्धि में लगना तीर अलग होता है, लेकिन दिल में लगना तीर, दिल ये वाला दिल नहीं, दिल होता है आत्मा के अंदर, महसूस करती है आत्मा हर चीज़ इस शरीर के द्वारा। तो महसूसता फीलिंग भी आत्मा के अंदर है, सोच भी आत्मा के अंदर है। हम तो सोचते हैं ये जो फिजिकल दिल है, हमारा बॉडी का जो दिल है, वही दिल वो महसूस करता है, लेकिन कर्म करने वाली आत्मा तो कर्म का फल महसूस करने वाली भी आत्मा ही है। परमात्मा कहते हैं जैसे माँ बच्चों को कैसे भी शब्दों में शिक्षा देती है, तो माँ के स्नेह कारण वह शब्द तेज व कड़वे महसूस नहीं होते, है ना। महसूस कैसे होता है? अगर कोई स्ट्रिक्टली आपसे बोले बिल्कुल, तो जो सत्य है सो सत्य है, जो सत्य नहीं वो सत्य नहीं है। लेकिन उस चीज़ को आपको महसूस करना आ जाता है। लेकिन उसके अंदर अगर क्रोध हो, स्नेह ना हो, पीड़ा हो, स्नेह ना हो, तो फिर वो चीज़ का असर नहीं पड़ता। तो किसी के फ़ायदे के लिए कुछ कहना है तो उसमें सख्ती और साथ साथ में स्नेह दोनों होना चाहिए। तो परमात्मा कहते हैं माँ के स्नेह कारण वह शब्द तेज व कड़वा महसूस नहीं होते। ऐसे ही ज्ञान की जो भी सत्य बातें हैं, परमात्मा ने जो हमें सत्य बताया है, उसको या तो आप बहुत प्यार से किसी को समझाओ, समझाते समझाते वो शायद से उस चीज़ को माने ना माने, खिल्ली उड़ाए उस चीज़ की, लेकिन जहाँ पर जो सत्य है उसको आपको सिद्ध कर करके सीधा एक शक्ति स्वरूप में बताना उसको, तब जाकर के उसके दिल में वो बात चुभेगी, महसूस होगी और अंदर तक उसके वो बात का असर होगा। तो परमात्मा कहते हैं ऐसे ही ज्ञान की जो भी सत्य बातें हैं उन्हें स्पष्ट शब्दों में दो, स्पष्ट शब्दों में, घुमा फिरा करके नहीं, लेकिन शब्दों में स्नेह समाया हो तो सफलता मूर्त बन जाएंगे। शब्दों में स्नेह समाया हो तो सफलता मूर्त बन जाएंगे। तो आज बाबा हमें अपने जीवन काल में भी इसी तरीके को, इसी नीति को अपनाने के लिए कहते हैं। आप अपने जीवन में भी इस चीज़ को अपना सकते हैं और अगर आप सेवा के मार्ग में हैं तो उसके लिए भी इस विधि को आप अपना सकते हैं। इसके साथ आज का वरदान, ओम शांति।